हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel super tech Ganesh में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि अगर आपका एज 18 साल हो गया है और आपने अभी तक वोटर आईडी के लिए आवेदन नहीं किए हैं तो आप किस प्रकार वोटर आईडी के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों अब की बार वोटर कार्ड को लेकर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हो गया है। अगर आप वोटर कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आपको आप जैसे ही ऑनलाइन आवेदन करेंगे आपको 15 दिन के अंदर वोटर आईडी कार्ड मिल जाएगा। दोस्तों आपको 15 दिन के अंदर डिजिटल वोटर आईडी कार्ड भी मिल जाएगा, साथ ही बाय पोस्ट भी आपको physical voter ID card send कर दिया जाएगा। आप जैसे ही ऑनलाइन आवेदन करेंगे 15 दिन के अंदर आपका आवेदन अप्रूव हो जाएगा। तो कैसे और किस प्रकार आपको वोटर आईडी कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है, इस बारे में आपको इस वीडियो में full process step by step बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं आईडी कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले voter portal dot E C I dot G O V dot in इस वाले पोर्टल पर आपको आ जाना है।
दोस्तों आज की इस वीडियो में।
इस पोर्टल का लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप वहां से जैसे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करेंगे डायरेक्टली आप इस वाले पेज पे आ जाएंगे। तो पेज का इंटरफेस आपको कुछ इस प्रकार दिखेगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अगर आपका पहले से इस पोर्टल पर अकाउंट बना हुआ है तो आप लॉगिन कर सकते हैं। मोबाइल, ईमेल आईडी और पासवर्ड इंटर करके आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपका आईडी क्रिएट नहीं किया हुआ है तो क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन आप देख पा रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे एक नया इंटरफेस इस प्रकार ओपन होगा। यहाँ पे आप दो तरीके से अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, एक ईमेल आईडी के थ्रू और एक मोबाइल नंबर के थ्रू। तो चलिए मैं यहाँ मोबाइल नंबर एंटर कर लेता हूँ। तो दोस्तों मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको सेंड ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। और देख सकते हैं मेरा ओटीपी आ चुका है। अब आए हुए सिक्स डिजिट ओटीपी को आपको इस वाले बॉक्स पे फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको नीचे वेरीफाई का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। देख सकते हैं आपका मोबाइल नंबर सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपना आपको लॉगिन करने के लिए पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट करना है। तो यहाँ पे आपको एट डिजिट का पासवर्ड रख लेना है। तो यहाँ से दोस्तों आप पासवर्ड किस प्रकार रखेंगे मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अगर आपका नाम रवि है तो रवि लिखेंगे, उसके बाद एक स्पेशल करेक्टर देंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, इस प्रकार आपको एक पासवर्ड रखना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कैप्चा कोड दिख रहा है। आपको कैप्चा कोड यहाँ माइनस या प्लस में देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि सोलह प्लस चार इसका आंसर कितना हो रहा है वो हमको डाल देना है। इस प्रकार आपको जो भी माइनस या प्लस में रहेगा उसका आंसर आपको कैप्चा वाले बॉक्स पे इंटर कर देना है। अब आपको टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। यहाँ पे चेकबॉक्स चेकबॉक्स देख पा रहे हैं, इस पर आपको टिक कर देना है। इसके बाद क्रिएट अकाउंट वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे सक्सेसफुली आईडी क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं वेलकम करके एक नया इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे मैं सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका हूँ। आप भी जैसे आईडी क्रिएट करेंगे आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको वेलकम बटन पे आप जैसे क्लिक करेंगे एक नया इंटरफेस इस प्रकार आएगा। अब आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना नेम आपको इंटर करना है, फर्स्ट नेम आपको देना है, इसके बाद आपको अपना सरनेम एंटर करना है। चलिए मैं नेम और सरनेम को एंटर कर देता हूँ। अब दोस्तों नेम और सरनेम को एंटर करने के बाद आपको नीचे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। सॉरी दोस्तों, पहले आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट करना है। आप देख पा रहे हैं, आप अपना स्टेट या फिर यूटी को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ से स्टेट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, आप मेल है या फीमेल है, इसको सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको नीचे सबमिट का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे इस प्रकार एक नया इंटरफेस ओपन होगा दोस्तों। अब दोस्तों आपको यहाँ पे New voter card के लिए अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे New voter registration का ऑप्शन दिख रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको कुछ सेकंड वेट करना है और इस प्रकार आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। तो नीचे आपको let's start का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। तो यहाँ पे आपको पूछा जाएगा are your applying for the voter ID first time. तो यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या आप पहली बार Voter card के लिए आवेदन कर रहे हैं, तो आपको येस पे यहाँ पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। यहाँ पे पूछा जा रहा है are you citizen of India, क्या आप भारत के नागरिक है, तो आपको येस कर देना। तो आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे बताया गया है yes I am an Indian citizen residing in India, यानी इंडिया के नागरिक भी है, साथ ही इंडिया में रहते हैं। तो यहाँ पे आपको पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको नीचे फिर से सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। अब यहाँ पे दोस्तों आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है, जैसे कि बर्थ ईयर को आप सेलेक्ट करेंगे, बर्थ मंथ को सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद बर्थ डेट को। चलिए मैं एक एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे बर्थ डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लिया है। अब आपको यहाँ पे इंटर बर्थ टाउन या विलेज नेम को आपको यहाँ पे फिल करना है। मैंने यहाँ पे अपना विलेज नेम को जो है फिल कर दिया है। अब आपको स्टेट को सिलेक्ट करना है। चलिए मैं स्टेट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद अब आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट का बॉक्स मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करके डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको बर्थ टाइप डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ डॉक्यूमेंट आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या क्या ऑप्शन मिलेगा देख सकते हैं। इतना सारा डॉक्यूमेंट में से एक को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। Birth certificate, India Indian passport, PAN card को आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस सेलेक्ट कर सकते हैं, आधार कार्ड सेलेक्ट कर सकते हैं और सर्टिफिकेट क्लास टेन और twelve issue by C B S E I S C, यानी आपका स्टेट बोर्ड हो, C B S E board हो, किसी भी बोर्ड से टेंथ या ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट जारी किया गया है और जिसमें डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मार्कशीट आप फाइव और एट्थ क्लास का भी सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। बाद दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। यहाँ पे आप दो प्रकार से कर सकते हैं, या फिर आप अपने मोबाइल में स्कैन करके या फिर फोटो जो खींच के रखे हैं उसको भी अपलोड कर सकते हैं, या फिर आप डिजी लॉकर के थ्रू भी अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको नीचे सेलेक्ट फाइल टू अपलोड पे क्लिक करना है। क्लिक करेंगे आपका डिवाइस का जो फाइल मैनेजर है वो ओपन होकर आएगा। यहाँ से आपको अपना डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर ले। चलिए मैं डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस प्रकार आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। अब आपको नीचे आ जाना है। नीचे फिर से आपको सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है।
दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो को भी अपलोड करना है। अपलोड पिक्चर पे आपको क्लिक करना है। आपका फाइल मैनेजर ओपन होकर आ जाएगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब दोस्तों फोटो अपलोड करने के बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आपको अपना डिटेल देखने को डिसेबिलिटी कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप विकलांग है तो आप इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं कि आप किस प्रकार का विकलांग है। अगर आप विकलांग नहीं है तो यहाँ पे नो डिसेबिलिटी का ऑप्शन सेलेक्ट किया हुआ है, आपको इसी पे रहने देना है। आपको नीचे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। अब आपको अपने फैमिली मेम्बर का, किसी का भी मदर का हो या फिर फादर का, उनका ईपिक नंबर आपको यहाँ डालना है। ईपिक नंबर डालने के बाद दोस्तों आपको अपने रिलेटिव का नेम को फिल करना है कि आप किसका voter आईडी नंबर डाले हैं। इसके बाद नीचे आपको रिलेशन को सिलेक्ट कर लेना है कि आप अपने फादर का या फिर मदर का ईपिक नंबर डाले हैं तो सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको नीचे फिर से सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। अब आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डिटेल फिल करना है, जैसे कि आपको अपना हाउस नंबर फिल करना है। हाउस नंबर फिल करने के बाद आपको अपना स्ट्रीट एरिया या फिर लोकेलिटी को डालना है, जैसे कि आप अपना विलेज नेम भी यहाँ पे डाल सकते हैं। अब आपको नीचे अपना पोस्ट ऑफिस नेम डालना है। अब आपको यहाँ पे अपना टाउन या विलेज का नाम को फिल कर देना है। आपको एरिया टाइप को सिलेक्ट करना है दोस्तों कि आप किस एरिया में रहते हैं, इसको आप सिलेक्ट कर लेंगे। आप सिटी में रहते हैं, टाउन या विलेज, तीनों में से एक को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मैं विलेज को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद नीचे आपको अपना पिन कोड को भरना है दोस्तों। पिन कोड आपको यहाँ फिल कर देना है। पिन कोड डालने के बाद आपको अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। फिर से आपको स्टेट सेलेक्ट करना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद डिस्ट्रिक्ट को आप सिलेक्ट करेंगे। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। अब आपको यहाँ पे अपना असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी को सिलेक्ट कर लेना है, आपका विधानसभा क्षेत्र। अब आपको यहाँ पे अपना एड्रेस प्रूफ को अपलोड करना है। यहाँ से आप अपना एड्रेस प्रूफ आईडी को सिलेक्ट कर लेंगे, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा आईडी यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि इंडियन पासपोर्ट हो गया, बहुत सा प्रकार का डॉक्यूमेंट दिया हुआ है, राशन कार्ड है, इनकम टैक्स असेसमेंट ऑर्डर है, पोस्ट लेटर है, मेल डिलीवरी एड्रेस है। तो यहाँ से आप किसी भी एक डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको अपलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे सिलेक्ट फाइल टू अपलोड पे आपको क्लिक करना है। यहाँ से फिर से आपको अपने मोबाइल का फाइल मैनेजर का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करके डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेना और अपलोड कर देना है। अगर आपको वेट करना है, यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएगा। अब आपको नीचे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको फिर से क्लिक करना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है। तो इस प्रकार आपके सामने एक डिक्लेरेशन फॉर्म आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको दोस्तों ये सेलेक्ट कर लेना है कि आप जिस जो एड्रेस फिल किए हुए हैं उस एड्रेस में आप कब से रह रहे हैं। पहले आप ईयर को सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद आपको नीचे मंथ का ऑप्शन दिख रहा है, मंथ को सिलेक्ट कर लेंगे। अब आपको नीचे आ जाना है, नीचे आपको अपना प्लेस नेम को इंटर करना है। प्लेस इंटर करने के बाद आपको अपना नाम अब नीचे आपको इंटर करना है, नेम ऑफ द एप्लीकेंट. तो यहाँ पे आप अपना नाम डाल डालने के बाद फिर से आपको नीचे सेव एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है और आपके सामने आपका पूरा फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं ये फॉर्म सिक्स है।
इसमें आपको अपना पूरा डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा, जो जो डिटेल आप फिल किए हुए हैं। तो आपको अच्छे से देख लेना है कि आप जो डिटेल फिल किए हैं वो सब कुछ सही है या नहीं। तो सब कुछ आप फॉर्म को देख लेंगे, फॉर्म में आपका सब कुछ सही है तो आपको नीचे सबमिट का बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। कुछ सेकंड आपको वेट करना है और आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। देख सकते हैं इस पर कंग्रेचुलेसन लिख के आपका नाम आएगा और यहाँ पे बता देगा कि you have submitted your application for new voter registration successfully submitted. तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगा, इसके द्वारा आप अपने एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन किस ऑफिसर के पास है, अप्रूव हुआ है या नहीं। इसके थ्रू आप अपने एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों आप एक अपने नए वोटर आईडी के लिए registration कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे आपको full process step by step बता दी कि कैसे आपको voter id card के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, आगे वीडियो को शेयर कीजिए। साथ ही हमारे इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई जानकारी के साथ। Thank you, जय हिंद।